दोस्तों, अब आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कोई भी परेशानी आए ऑनलाइन सेलिंग से रिलेटेड तो आप मुझे वहां मैसेज कर सकते हो। मैं आपका दोस्त rahul verma, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे चैनल TechBin Online में। उम्मीद करता हूं आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, सोचो आप अपने प्रोडक्ट्स अमेजॉन पर बेच रहे हो और कोई रिटर्न ना आए कस्टमर की तरफ से तो कितना बढ़िया हो जाएगा ना। रिटर्न की कोई टेंशन ही नहीं, मतलब आपका कोई नुकसान ही नहीं। मैं आज आपको ऐसे ही कैटेगरीज बताऊंगा जो नॉन रिटर्नेबल हैं, ऐसे प्रोडक्ट्स बताऊंगा जिनका कस्टमर कोई रिटर्न नहीं कर सकता। रिटर्न्स के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर देख लेना। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, ऑनलाइन पोर्टल्स पे 20 से 25% रिटर्न्स होते ही होते हैं। रिटर्न्स भी दो तरीके के होते हैं, एक कस्टमर रिटर्न और एक कुरियर रिटर्न। कुरियर रिटर्न में आपको कोई नुकसान नहीं होता। कुरियर रिटर्न वो होता है कि कस्टमर नहीं मिला अपने एड्रेस पे, या कस्टमर का एड्रेस ही नहीं मिला, या किसी कारणवश आपका प्रोडक्ट एज it is वापस आ गया। इसमें आपका कोई नुकसान नहीं है, कोई शिपिंग चार्जेस आपको पे नहीं करने। दूसरा होता है कस्टमर रिटर्न, इसमें आपका नुकसान ही नुकसान है। इसमें आपका दो गुना से ज़्यादा नुकसान हो जाता है। अगर आपका प्रोडक्ट 500 ग्राम के अंदर अंदर का है तो आपके 180 रुपये लग जाते हैं। दोस्तों, कस्टमर रिटर्न में क्या होता है? कस्टमर रिटर्न में होता है कि प्रोडक्ट कस्टमर के पास पहुंच गया, उसको पसंद नहीं आया, उसने वापस कर दिया। तो अब इसी चीज़ से बचाने के लिए मैं आपके पास कुछ ऐसी कैटेगरीज लेकर आया हूं जो प्रोडक्ट्स आप सेल करोगे उसको कस्टमर रिटर्न नहीं कर सकता। कुरियर रिटर्न तो भाई नेचुरल है कि अगर एड्रेस नहीं मिला तो वापस तो आएगा ही, लेकिन उसमें आपका नुकसान नहीं है। मेन कस्टमर रिटर्न है, तो इन कैटेगरीज के कस्टमर रिटर्न नहीं आ सकते। तो शुरू करते हैं। पहली कैटेगरी जो आती है वो आती है बेबी प्रोडक्ट्स की। दोस्तों, baby products like baby food products, baby cream, baby lotion, इन सब प्रोडक्ट्स का कोई रिटर्न नहीं है। अगर आप ये प्रोडक्ट सेल करते हो तो टेंशन फ्री होके सेल करो कि कस्टमर इनका रिटर्न्स नहीं कर सकता। दूसरी कैटेगरी, दूसरी कैटेगरी आती है इनरवियर और जिम एसेसरीज। इनरवियर में अगर आप सेल करते हो, चाहे वो मैन के हो या वुमेन के हो, इनका भी कोई रिटर्न नहीं है। और जिम एसेसरीज में लाइक सपोर्टर्स हो गए, ऐसी चीज़ों का कोई रिटर्न नहीं है, आप टेंशन फ्री होकर सेल कर सकते हो। तीसरी कैटेगरी आती है सॉफ्टवेयर्स की। सॉफ्टवेयर्स लाइक अगर आप एंटीवायरस सेल कर रहे हो, आप फोटोशॉप सॉफ्टवेयर सेल कर रहे हो, आप कंप्यूटर पार्ट सेल कर रहे हो, ऐसी चीज़ें, इनका भी कोई रिटर्न नहीं है। इन प्रोडक्ट्स को कस्टमर रिटर्न नहीं कर सकता, ये भी नॉन रिटर्नेबल प्रोडक्ट्स हैं।
चौथी कैटेगरी आ गई school supplies, like stationery item और स्कूल प्रोडक्ट्स लाइक बुक्स, इनका भी कोई रिटर्न नहीं है, कस्टमर रिटर्न नहीं कर सकता। पांचवी कैटेगरी जो आती है मोबाइल एसेसरीज में दो ही चीज़ें हैं, एक स्क्रीन गार्ड और एक टेम्पर्ड ग्लास। ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिनका कोई कस्टमर रिटर्न नहीं है। टेंशन फ्री होकर सेल करो। एक कैटेगरी और है जिसको बोलते हैं प्लांट कैटेगरीज, जिससे लाइक बीज हो गए, प्लांट्स के बीज हो गए और आर्टिफिशियल प्लांट्स हो गए जो अमेज़ॉन पर बिकते हैं, आप वो बेझिझक होके सेल कर सकते हो, कोई रिटर्न नहीं है। तो दोस्तों मैंने आपको इतनी सारी कैटेगरीज बता दी जिनका कोई रिटर्न नहीं है। अगर आप इनमें से कोई भी चीज़ सेल कर सकते हो तो बेझिझक कीजिए, आपको नुकसान नहीं होगा। मतलब एक बहुत बड़ी टेंशन आपसे हट जाएगी। अगर आप प्रोडक्ट भेज दिया आपने तो एक ये टेंशन हट जाए कि हाँ हमारे इसके पैसे कट सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में किसी और नए फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।